स्टूडेंट आज हम करेंगे रियल नंबर एक्सरसाइज 1.1 टेंथ क्लास का है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपके पास use Euclid's division algorithm to find the HCF of this this and this. First you write your first part. Your first part is 135 and 225। इसके बाद क्या करेंगे हम, इसमें बड़ा और छोटे का पता लगाएँगे। तो आपको पता है 225 क्या है, 135 से बड़ा है। यहाँ लिख देंगे सिंस 225 क्या है, 135 से बड़ा है। फिर आप लिखेंगे using Euclid's division algorithm. Euclid's division algorithm क्या है आपके पास, A is equal to B Q plus R होता है। अब मैं इसके बारे में बता देता हूँ, A equal to B Q plus R में ए क्या है, बी क्या है, क्यू क्या है और आर क्या है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल दे रहा हूँ। फोर से मैं फिफ्टीन को डिवाइड कर रहा हूँ तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तब बचेगा आपका सिर्फ थ्री बचेगा। तो देखिए इसमें क्या है, जिसको आप डिवाइड कर रहे हो वो है आपका कहलाता है डिविडेंड, डिविडेंड कहलाता है। और ये आपका क्या कहलाता है, जिसे आप डिवाइड कर रहे हो ये आपका डिवाइजर कहलाता है, ठीक है। और ये ऊपर जो आपका आ गया ये आपका कोसेंट, कोसेंट हो गया। और ये आपको तो पता ही है, ये आपका क्या कहलाता है, रिमाइंडर कहलाता है। क्लियर हो गया होगा। और जब आप छोटी क्लास में थे यानी कि फोर्थ फिफ्थ में, तो आपको कहा जाता है आपने जो डिवाइड किया है वो सही किया है कि गलत, तो उसका पता लगाओ। तो आप किस फॉर्मूले का यूज करते थे, आप लिखते थे dividend equals to divisor into quotient plus remainder आप लिखते थे, ठीक है। तो अब देखिए ए बी क्यू और आर क्या चीज़ है, इसे कहते हैं ए, इसे हम ए से डिनोट करते हैं, डिवाइजर को हम बी से डिनोट करते हैं और कोसेंट को हम क्यू से डिनोट करते हैं। डिवाइजर इंटू कोसेंट को हम सीधा बी क्यू लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इन दोनों के बीच में मल्टीप्लाई है इसलिए मैंने मल्टीप्लाई नहीं लगाया। तो प्लस आर है, प्लस आर को तो हम आर से दिखाते हैं पर स्मॉल are से दिखाते हैं। यही आपका यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम में यूज होगा, A equal to B Q plus R. इसी से हम पता लगाते थे कि हमारा जो सॉल्यूशन है कि सही है कि नहीं है। तो एक बार हम देखते भी हैं कि ये सही निकाला है कि नहीं निकाला है। तो डिविडेंड कितना था आपका, फिफ्टीन, इक्वल का इक्वल डिवाइजर और कोसेंट कितना है? ये आपका डिवाइजर है, ये आपका कोसेंट है, यानी कि four into three divisor quotient को इंटू कर रहे हैं तो इंटू हो जाएगा प्लस रिमाइंडर प्लस रिमाइंडर कितना आया था? थ्री तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस थ्री तो आपका कितना आ रहा है? फिफ्टीन तो फिफ्टीन इक्वल टू फिफ्टीन आ रहा है तो इसका मतलब आपने जो डिवाइड किया वो आपने सही किया है। वही हम यहाँ भी यूज़ करेंगे। अब देखिए हम तो डिवाइड करेंगे तो एचसीएफ निकालना आपको आता ही है। डिवाइड वाला मेथड यूज़ करना है, डिवीज़न मेथड आपने यूज़ करना है तो डिवाइड कर देना आपने। तो लिखेंगे स्टेप फ़र्स्ट, यहाँ लिखेंगे we apply division lemma to, किस किसमें ले रहे हैं हम? टू ट्वेंटी फाइव और one thirty five, two twenty five and one thirty five. अब आप इसको डिवाइड कीजिए तो वन थर्टी फाइव से टू ट्वेंटी फाइव का आप डिवाइड करेंगे। आपने सेम जैसे एचसीएफ निकालते हैं डिवीज़न मेथड से वैसे ही निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एचसीएफ निकाल देंगे, उसको हम स्टेप वाइज लिखते जाएँगे। एचसीएफ निकालेंगे तो 135 से 225 को डिवाइड करेंगे तो 135 वन जा 135, 135 टू जा तो इससे बड़ा हो जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे 135 वन जा 135। अब आप इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये आएगा 90, इन दोनों को माइनस करके 90 आएगा। अब 135 से तो 90 डिवाइड नहीं होगा। अब आपको पता था एचसीएफ कैसे करते हैं, जो आपका रिमाइंडर आता है उससे फिर हम डिवाइजर को क्या कर देते हैं, फिर डिवाइड कर देते हैं, यानी कि 90 से फिर 135 को क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। फिर 91 जा 90 होता है, 92 जा 92 जा तो बड़ा हो जाएगा, तो आप लिखेंगे 91 जा 90, फिर सॉल्व करेंगे। अब ये 45 आ गया है तो 90 से अब 45 तो सॉल्व होगा नहीं। अब फिर हम क्या करते हैं, रिमाइंडर से डिवाइजर को क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, यानी कि फिर 45 से 90 को क्या कर देंगे, डिवाइड। तो 45 वन जा 45, 45 टू जा होता है 90, ठीक है। तो यहाँ पर रिमाइंडर आ गया अब जीरो। जब तक जीरो नहीं आता है एचसीएफ में तब तक हम उसको सॉल्व करते हैं। ये आपने क्लास फोर्थ में फिफ्थ में पढ़ा है। तो ये कॉमन एचसीएफ है। ये एचसीएफ निकालना है तो आपने क्लास फोर्थ फिफ्थ में सीखा है कि जब तक रिमाइंडर जीरो नहीं आए तब तक हम इसको सॉल्व करते हैं। फिर जिस नंबर से जीरो हो जाता है, जिस डिवाइजर से जीरो आंसर आ जाता है वो आपका आंसर होता है। तो यहाँ पर आपका एचसीएफ आ चुका है, तो ये आपका 45 क्या होगा, एचसीएफ होगा। तो जो यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम है उसमें हम इसको स्टेप में लिखते हैं। ये आपका फर्स्ट स्टेप है, ये आपका सेकंड स्टेप है और ये आपका थर्ड स्टेप है। आपका आंसर किस स्टेप में आया, थर्ड स्टेप में आया है। तो आप फर्स्ट स्टेप को लिख रहे हैं पहले, तो यहाँ पर फर्स्ट स्टेप लिखा है we apply division lemma to two twenty five and one thirty five. तो आपने टू ट्वेंटी फाइव और वन थर्टी फाइव में चलाया है, तो हम क्या करेंगे यूज, अब ये करेंगे dividend is equal to divisor into quotient plus remainder use करेंगे। यानी कि देखिए आप 225 लिखेंगे टू Twenty five equals to two twenty five equal to क्या होगा? इन दोनों को इंटू कर देंगे, इसमें रिमाइंडर जोड़ देंगे। One thirty five into one, इसमें रिमाइंडर जोड़ दो। रिमाइंडर आपका नाइन्टी है तो यहाँ लिखेंगे remainder is not equal to zero, क्योंकि रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया, फिर सेकंड स्टेप गया, फिर रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया, फिर थर्ड स्टेप गया, रिमाइंडर ज़ीरो आ गया तो ये आपका एच कहलाता है, ये आपको पता ही है। तो अब चलेंगे स्टेप सेकंड, स्टेप सेकंड यहाँ लिखेंगे we apply division lemma to. अब किस किसमें चले हम? 90 और 135 में। इसमें चले थे हम 135 और 225 में, इसमें चले हम 90 और 135 में। तो यहाँ लिखेंगे 90 एंड 135। तो इसमें क्या आया था आपका? 135 इक्वल टू क्या लिखेंगे हम? 135 equal to 135 equal to क्या लिखेंगे? इन दोनों का इंटू, इसमें रिमाइंडर जोड़ दो, यानी कि 90 इंटू वन, इसमें रिमाइंडर जोड़ दो 45। यहाँ लिखेंगे remainder is not equal to zero, क्योंकि रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया है तो हम थर्ड स्टेप पे गए थे। तो यहाँ आएगा step three, we apply division lemma two. अब किस किसमें चले थे हम? 45 और 90 में चले थे यहाँ, तो यहाँ लिखेंगे 45 एंड 90। तो आपका क्या आया? 90 इक्वल टू क्या होगा? 90 इक्वल टू होगा इन दोनों का इंटू प्लस रिमाइंडर, यानी कि 45 इंटू टू, इसमें रिमाइंडर जोड़ दो। यहाँ लिखेंगे we get remainder is equal to zero, zero हमें मिल चुका है। Therefore, therefore H C F equal to forty five. जिस डिवीजन, डिविडेंड, डिवाइजर से ज़ीरो आ जाता है, रिमाइंडर ज़ीरो आ जाता है, वो आपका एच सी एफ कहलाता है, ये आपको पता ही है। उसी को यूलर डिवीजन एल्गोरिथम ने क्या किया, स्टेप में लिखा था। First step, second step, third step, same है, बस स्टेप लिखना है आपको। ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री है, तो इसको सॉल्व करने से पहले हम इसमें बड़ा और छोटे का फर्क निकाल देंगे। तो इसमें लिखेंगे since 867 is greater than by 255। Clear हो गया। अब हम क्या करेंगे इसमें, using Euclid division algorithm, clear, using Euclid division algorithm use करेंगे तो formula A is equal to B Q plus R है। अब हम स्टेप फर्स्ट करेंगे, स्टेप फर्स्ट करेंगे, लिखेंगे we apply division एल्गोरिथम या लेमा कह देंगे इसको। टू किस किसमें कर रहे हैं? इन दोनों में कर रहे हैं। Eight hundred sixty seven and two fifty five. अब यहाँ पर हम एच सी एफ निकाल देंगे। तो एच सी एफ तो आपको पहले से भी आता है, फिर भी बता देता हूँ। टू फिफ्टी फाइव से हम एट हंड्रेड सिक्सटी सेवन को डिवाइड करेंगे तो टू फिफ्टी फाइव की टेबल करेंगे तो ये टू फिफ्टी फाइव थ्री जा सॉल्व होगा, फोर जा तो इससे बड़ा हो जाएगा तो थ्री जा करेंगे हम, तो थ्री जा में आपका आ रहा है सेवन हंड्रेड सिक्सटी फाइव। इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका आ रहा है एक सौ दो। आप देख रहे हैं रिमाइंडर जीरो नहीं है, तो ऐसे में क्या करते थे, फिर रिमाइंडर और डिवाइजर को क्या करते थे, सॉल्व करते थे, यानी कि रिमाइंडर और फिर डिवाइजर की बारी आती। फिर वन हंड्रेड टू की टेबल करेंगे तो वन हंड्रेड थ्री जा तो बड़ा हो जाएगा, तो वन हंड्रेड टू जा हो रहा आपका दो सौ चार, ठीक है। फिर इनको सेपरेट करेंगे तो आपका आएगा फिफ्टी वन। फिर देख रहे हैं आप रिमाइंडर तो जीरो नहीं हो रहा है, फिर जाएँगे हम थर्ड स्टेप में, तो कैसे जाएँगे हम रिमाइंडर और डिवाइजर को फिर सॉल्व करेंगे, तो रिमाइंडर और ये हो गया आपका डिवाइजर, इसको सॉल्व करेंगे तो फिफ्टी वन टू जा होता है वन हंड्रेड टू, तो यहाँ पर रिमाइंडर जीरो आ चुका है। तो आपका एच सी एफ क्या होगा, जिसे आप डिवाइड कर रहे हैं वो आपका एच सी एफ हो जाएगा। अब इसी को आपने first step, second step, third step, ये आपका फर्स्ट स्टेप है, ये आपका सेकंड स्टेप है, ये थर्ड स्टेप है। आपका आंसर थर्ड स्टेप में आया है, तो इसके भी तीन ही स्टेप होंगे। तो फर्स्ट स्टेप में क्या लिखेंगे आप, eight hundred sixty seven equals to क्या करते थे, इन दोनों का इंटू प्लस रिमाइंडर, यानी कि two fifty five into three plus remainder करेंगे एक सौ दो। यहाँ लिखेंगे remainder is not equal to zero, क्योंकि रिमाइंडर तो जीरो है ही नहीं, ये रिमाइंडर है ये तो जीरो है ही नहीं। फिर सेकंड स्टेप में जाएँगे तो यहाँ लिखेंगे step second we apply division lemma to. अब किसमें गए हम, एक सौ दो और टू फिफ्टी फाइव में, एक सौ दो एंड दो सौ पचपन में गए हम। तो इसमें हमारा क्या आया था, दो सौ पचपन बराबर दो सौ पचपन बराबर क्या लिखते हैं, एक सौ दो गुणा के दो, यानी कि one hundred two into two plus उसमें रिमाइंडर जोड़ देते हैं। रिमाइंडर कितना था, फिफ्टी वन, यहाँ लिख देंगे R is not equal to zero, remainder आपका फिर जीरो नहीं आया, तो हम किसमें गए, थर्ड स्टेप में गए। यहाँ लिखेंगे स्टेप थ्री, यहाँ लिखेंगे since remainder is not equal to zero we apply division lemma.
टू किस किसमें गए हम अब? जब इसमें रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया तो हम किसमें गए? फिफ्टी वन और वन हंड्रेड टू में गए थे। Fifty one and one hundred two तो क्या आया था आपका? एक सौ दो बराबर क्या आया था? एक सौ दो बराबर आएगा इन दोनों का इंटू प्लस रिमाइंडर यानी कि fifty one into two plus remainder आपका ज़ीरो। यहाँ लिखेंगे since r is equal to zero हमें रिमाइंडर ज़ीरो मिल चुका है। देयरफॉर एच एफ़ कितना आएगा आपका? देयरफॉर आपका एच एफ़ क्या आएगा? फिफ्टी वन जिससे आपका रिमाइंडर ज़ीरो आया था, जिस डिवाइजर से वो आपका आंसर होगा। ठीक है? ये क्लियर हो गया होगा आपका। ये आपका क्वेश्चन नंबर टू है। So that any positive odd integer is of the form six q plus one six q plus r और six q plus five where q is some integer तो सबसे पहले हम इंटीजर जान लेते हैं। इंटीजर क्या है? इंटीजर क्या होते हैं? पॉजिटिव नंबर होते हैं नेगेटिव नंबर होते हैं और ज़ीरो भी उसमें होता है। ठीक है? इंटीजर में पॉजिटिव नंबर यानी कि one two three four negative number यानी कि minus one minus two minus eight ये भी आते हैं और उसमें ज़ीरो भी आता है। ठीक है? यानी कि zero one two three four इधर के लिए कितने बोलो? माइनस वन माइनस टू इधर के लिए भी कितना ही बोलो। तो सारा इंटीजर कहलाता है। तो इसमें क्या रखा है? So that any positive integer positive integer यानी कि ज़ीरो से ऊपर के। तो ये आपको कहा गया है अभी। इससे नीचे की बात हम नहीं कर रहे हैं, यहाँ से ऊपर की बात कर रहे हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे? यूक्लिड्स डिवीज़न एल्गोरिथम यूज़ करेंगे, जिसका formula a equal to b q plus r a को हम कोई भी पॉजिटिव इंटीजर ले लेंगे और बी क्यू तो बी क्यू तो ये आपकी बी की वैल्यू आ जाएगी। और आपने आर निकाल के देखना है कि इन तीन फॉर्म में रहता है कि नहीं रहता one two and three three form में रहता नहीं रहता है। इसमें ले लेंगे let a be a positive integer and b कितना बोला मैंने अभी आपको ए को कोई भी पॉजिटिव इंटीजर ले लो बी आपका b q means b q यानी कि बी आपका सिक्स निकल गया। अगर बी सिक्स है तो हमेशा याद रखना है जो आर की वैल्यू होगी वो बी से कम होगी, ठीक है? तो आर की वैल्यू बी से कम मतलब zero one two three four and five तक हो सकती है। आर की कितनी वैल्यूज हो सकती है? ज़ीरो से लेकर फाइव तक। बी से हमेशा कम होती है। क्लियर हो गया होगा आपका। यहाँ ब्रैकेट में लिख सकते हैं हम। Values of r always less than by b तो ये हो जाएगा। यहाँ लिखेंगे यूजिंग Euclid's division algorithm. Division algorithm क्या है? A is equal to B Q plus R, ये आपका फॉर्मूला है। और बी की जगह पे कितना है? Six. Now putting r is equal to zero one two three four five and b equal to six. अब हम यहाँ पर आर बराबर कभी एक बार जीरो लेंगे, एक बार वन, एक बार टू, थ्री, एक बार फोर, एक बार फाइव लेंगे, जो हमारी वैल्यूज आ गई है। और बी की जगह पे छः, बी की जगह पे छः लेंगे। तो रखिए इसमें ए तो वैसे रहेगा, बी की जगह पे हमेशा क्या रखना है? सिक्स ही रखना है। बी की जगह पे सिक्स हो गया, क्यू का क्यू प्लस आर की जगह मैंने क्या कहा है, एक बार जीरो, एक बार वन, टू, थ्री, तो रखते जाइए। एक बार जीरो रखा तो इसकी वैल्यू आई सिर्फ सिक्स क्यू, जीरो में से होता जीरो ही तो हट गया, तो सिर्फ सिक्स क्यू बचा। एक बार ये आई, एक बार क्या आएगी, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस वन हो जाएगा। एक बार वन रखेंगे क्यू आर की जगह पे तो एक सेकेंड हो गया। थर्ड क्या आएगी आपके पास, सिक्स क्यू प्लस टू होगी। फोर्थ क्या आएगी, सिक्स क्यू प्लस थ्री हो जाएगी। एक बार आएगा सिक्स क्यू प्लस फोर, एक बार आएगा सिक्स क्यू प्लस फाइव। तो आर की वैल्यू मैक्सिमम कहाँ तक हो सकती है, फाइव तक, बी से हमेशा कम, ठीक है। छः बोला है तो पाँच तक आएंगे, सात बोलेंगे तो छः तक आएंगे, जीरो की वैल्यू छः तक आएगी, आर की वैल्यू जीरो से लेकर छः तक आएगी। अगर यहाँ पर सात होता तो छः बोला है तो जीरो से लेकर पाँच ही तक होगी। तो हमने आर के जगह पे एक बार zero one two three four रखना है, बी की जगह पर तो छः ही रहेगा क्योंकि बी हमारा सिक्स आ चुका है। तो सिक्स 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 रख दिया हमने। यहाँ पर हमने एक बार जीरो, एक बार one two three four five and five तक रखा, तो ये आपका आ चुका है। पर क्वेश्चन में लिखा हुआ था so that any positive odd integer, integer तो हो पर ऑड, ऑड मीन्स जो टू से डिवाइड नहीं होते हैं वो नंबर ऑड कहलाते हैं। तो इसमें से जो जो टू से डिवाइड नहीं हो रहे होंगे वो सभी ऑड कहलाएंगे। तो देखिए ये ऑड है नहीं, क्योंकि ये टू से डिवाइड होता है, टू थ्री या सिक्स होता है, तो ये ऑड नहीं है। ये ऑड है, ये तो टू से डिवाइड होता है पर ये तो होता ही नहीं है, तो ये तो ऑड हो गया। दोनों होने चाहिए, अगर दोनों टू से डिवाइड होते हैं तो वो इवन है, नहीं तो वो ऑड है। तो ये दोनों टू से डिवाइड होते हैं इसलिए ये ऑड नहीं है। ये दोनों टू से डिवाइड होते हैं नहीं, तो ये ऑड है। ये दोनों टू से डिवाइड होते हैं हाँ, तो ये ऑड नहीं है। ये दोनों टू से डिवाइड होते हैं नहीं, तो ये ऑड है। तो ऑड आपके कितने निकलेंगे, A is equal to six Q plus one, A is equal to six Q plus three, A equal to six Q plus five. देख लीजिए ये ऑड इसलिए है क्योंकि ये टू से डिवाइड नहीं होते हैं। देख लीजिए ये तो टू से हो रहा है पर ये नहीं हो रहा है, इसलिए पूरा का पूरा ऑड है। दोनों अगर टू से डिवाइड नहीं होते हैं तभी वो ऑड कहलाते हैं। तो ये दोनों टू से डिवाइड नहीं हो रहे हैं तो ये ऑड है। ये दोनों भी टू से डिवाइड नहीं हो रहे हैं इसलिए ये भी ऑड है। यहाँ लिखेंगे फ्रॉम दिस, इसके बाद यहाँ लिखेंगे from this we get positive odd integer are, और ये निकल गया यहाँ पे एक दो एंड तीन, six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five, six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five. तो ये आपका सॉल्व हो चुका है, ये आपको मिल चुका है। ये आपका क्वेश्चन नंबर थ्री है। An army contingent of six hundred sixteen members to the march behind an army band of thirty two members in a parade. Parade में थर्टी टू मेंबर्स का एक बैंड है जिसके पीछे आर्मी का छह सौ सोलह मेंबर्स का एक क्या जा रहा है, ग्रुप जा रहा है। The two groups are to march in the same number of column. दोनों ग्रुपों में, अ, जो कॉलम है वो सेम होनी चाहिए, कॉलमों की संख्या सेम होनी चाहिए। What is the maximum number of column in which they can march. Maximum number के लिए, मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम के लिए एच सी एफ का यूज करेंगे, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे आपका पास मैक्सिमम नंबर का कॉलम आ जाएगा, कितने कॉलम होने चाहिए दोनों ग्रुपों में, तो यहाँ पर दो नंबर दिए हैं सिक्सटीन एंड सिक्सटीन और थर्टी टू, इसका आप एच सी एफ निकाल देंगे। जो आपका एच सी एफ आएगा वही आपका नंबर ऑफ कॉलम कहलाएगा। लिखेंगे by question we will find their HCF. So using Euclid's division हम हो जाएगा a is equal to B Q plus R. तो हम इन दोनों का क्या निकाल देंगे, एच सी एफ निकाल देंगे। तो इसके लिए होगा स्टेप फर्स्ट, यहाँ पर एच सी एफ निकालेंगे, यहाँ पे स्टेप लिख देंगे उसके। तो थर्टी टू कितने जा होगा, तो थर्टी टू हो जाएगा नाइनटीन जा, थर्टी टू नाइनटीन जा हो जाएगा आपका सिक्स हंड्रेड एट। तो यहाँ पर माइनस कर देंगे तो आपका एट बच जाएगा। तो आपका रिमाइंडर तो जीरो नहीं आ रहा है, तो आप क्या करेंगे, फिर डिवाइड करेंगे रिमाइंडर और डिवाइजर से। तो रिमाइंडर और डिवाइजर को फिर डिवाइड करेंगे तो आपका कितना आ रहा है, एट फोर जा थर्टी टू, आपका ज़ीरो आ गया। जब आपका ज़ीरो आ गया तो जो नंबर आपका ज़ीरो करता है वो आपका क्या कहलाता है? एच सी एफ। यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ था what is the maximum number of column in which they can march, कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम होने चाहिए दोनों ग्रुपों में, तो मैक्सिमम ग्रुप होने चाहिए आठ, ठीक है। अब इसको जरा स्टेप में लिख देना है। आपका सॉल्यूशन तो आ गया है कि आठ होना चाहिए, आठ कॉलम होने चाहिए मैक्सिमम। तो स्टेप फर्स्ट ये आपका स्टेप फर्स्ट है, ये आपका स्टेप सेकंड है। तो स्टेप फर्स्ट में लिखेंगे यूजिंग नहीं, वी अप्लाई डिवीजन लेमा टू कितना 616 और एंड 32 में, पहले इन दोनों में लेके तो आपका क्या आया 616 बराबर क्या लिखते हैं, 616 बराबर लिखते हैं इन दोनों का इंटू प्लस रिमाइंडर, यानी कि 32 इंटू 19 प्लस रिमाइंडर। यहाँ लिख देंगे R is not equal to zero. तो स्टेप सेकंड में जाते हैं, स्टेप सेकंड हो गया आपका, यहाँ लिख देना since R is not equal to zero, R zero नहीं है इसलिए हम सेकंड स्टेप पे जा रहे हैं। We apply division lemma, division lemma to किस किसमें गया हम, आठ और बत्तीस में, एट एंड थर्टी टू। तो आपका क्या आया था थर्टी टू बराबर क्या लिखेंगे हम इसमें, रिमाइंडर एट इंटू फोर, उसमें कितना जोड़ देते थे रिमाइंडर जीरो। यहाँ लिख देंगे R is equal to zero, so H C F equal to कितना है आपका एच सी एफ एट। क्लियर हो गया आपका, जिससे डिवाइड कर रहे हो आपका एच सी एफ कहलाता है, यानी कि डिवाइजर आपका क्या हो जाएगा एच सी एफ हो जाएगा। तो आठ आ गया है। फिर थोड़ा यहाँ नीचे लिख देंगे the max, so the therefore maximum number of column equals to eight, यानी कि अगर मैक्सिमम नंबर का कॉलम एट, एट कॉलम लगेंगे, यानी कि एट कॉलम तो इनके होंगे और एट कॉलम इनके होंगे, ठीक है, मार्च करने के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.